किसकी फोटो कीच रहा था कज सक बता मेरे कीच रहा था अरे गरा तो छोड़ बता तो हम बता बता जल्ली बता वह क्या है कि कैमेरा में मेरे को पहले दो भैसे दिखाई दी और पास आने पे अरे दी दिखाई दे रही है किया मुझे बहाँ बोलता है बोल नहीं तू जीन दमान एंपाली नहीं राकी अच्छा लेकिर गलास तो चोड़ो प्लीज तेरे बाप की कै राशन के तुकान है क्या नहीं तो वो तो हम करते हैं तो तो सुखलाल जी कु जानती है अरे वही तो म आम मेना थो नहीं हाँ हाँ मैं मेना हूँ और तू मैं भारी तू तो में इतुल हैं है। とो आम मैं मैं अपारी दू मेरे फोटों ने लोगे दरूर लुगा सांस लिए और हाट भी करलू जररा हसी है क्या हुआ जी जरा नाजूख हैसी हसी है ना सौ ग्राम वाली नहीं पन्राग्राम वाली तो ऐसे कहों हाँ हाँ यह करेक्ट है पकड़के रखिया है तोता राम जी आप कब आए जी मैं अभी तक आया का हूँ मैं अभी तक रश्टे में हूँ और आता ही तोता को मैंना मिल गई जी शादी से पहले ही फोटो गजने शुरू कर दी तो मैंना बेटी तुम मैंमान को दूद दस्टी पिलाओ मैं अवेली तक हो किया था मैं भी हटाओ अरे आप खा जादें चलो खातिर करती हूँ अच्छी तरह खातिर करती हूँ कि एक प्लेट भजिया ला एक प्लेट उसला कोले के टबल में पानी जोगरा जल्दी है इदर हो क्या बात है सब यह हल्वा घी में बनाया घासलेट में कमाल कर दी आपने दो साब आज कल घी और घासलेट मिलता ही कहा है कुछ भी समझ कर खा लीजिए तो शकर कम पेशल बन करके देना अधा किलो हल्वा एक और मुर्गा पर्ज गया इसी आपकी किरपा होती रहे और मैं माता जी की सेवा करता रहा हूं अरे आप कब आये लगा जी अरे ये क्या कर रहे हैं आपके आशिरवास से सोफ फैक्टरी के लिए जमीन की मंजुरी मिल गई अच्छा अच्छा इसलिए सत्यनारान की कथा भी करवा डाले बहुत अच्छा भगवान के कामें देर करना तो अच्छा नहीं परसाद लिए लल्ला जी आपके जैसा दामात तु बड़े भग्य से मिलता है अरे ये क्या कर रहे हैं शीला जी सत्यनारान का प्रसाद लो और ले लो अरे सुकलाल प्रसाद तुम भी लो लोगों को बाड़ दो लाइए लाइए जमाई बाभू ये तो आपने बहुत अच्छा कांग चिया क्या है माता जी मनत मांगी थी कि ये काम पूरा हो जाए तो दीवी को सोने के कंगन चड़ाऊंगा अच्छा काम तो पूरा हो गया अब ये कहां चले गए अरे जोबा जोबा आपका बाए वो छोड़ जरा कंगन तो उतार के दें ये क्या लादा जी मैके वे मा के सामने उसकी बेची के कंगन उतरवाएंगे नहीं माता जी चड़ावाई देना तो पड़े गई इधर आप ये कंगन तो उतार देख क्या रही है कंगन उतार के लल्ला जी को दे देवी को चड़ाएंगे माता जी शीला जी के कंगन क्यों क्यों ये क्या साथ लेकर जाएगी ला लेजिए लेगा कुई है मैंने कहा कोई कौन चाहिए मेरे सासुर जी मेरा मतलब है सुखलाल जी है सुखलाल तुम्हे कोई मिलने आए थैंक यू तो ताराम जी आवा ये जो साथ थे जिन्हों ने आपको बुलाया ये कौन है इस गर के जमाई है जमाई सत्य नारायन का प्रसाद बाट रहे है लो तुम बिखा ये सत्य नारायन का नहीं नारायन होटेल का घास लेट चाप हल्वा है मैंने अपनी आखों से इस सज्जन को ये हल्वा करीत देखा है बड़ा बदमाश जमाई है जी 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 अध हो गई इसका मतलब ये सारा प्रसाद का नाटक बहुरानी के तकंगन उत्रवाने के लिए था इस तरह तो ये सारा घर नुट लेगा नहीं नहीं मुझे शेहर जाकर प्रकाश बाबु को सब बताना होगा सब बताना होगा हुटिल के हल्वे को सत्ते नारण का प्रसाद बोलके बाटा गया छी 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 इतना ही नहीं बहुरानी के हास की चूड़ियां उत्रवानी कहने लगे मन्हत मांगी है चड़ावा देना है ऐसी सास मिलने पर चूड़ियां क्या काका वो तो घर भी विखवा देगा और हमारी माप से भी नहीं समझेगे ऐसे दामाद की तारीफ हो रही है और घर के बहु बेटे को चैंग की रोटी भी नसीब नहीं पेचारी वीना को खेलने को खिलोना नहीं और ये श्रीमान जब भी तर्शीफ लाते हैं आर दस हजार का मा लिये बगार जाते ही नहीं लेकिन तुमारे भाया और शीला भेंट कुछ बोलते क्यों नहीं दुगा तुम हमारे घर के बारे में कुछ नहीं जानती हमारे पिताजी बड़े ही सूर्मा अगमी थे लेकिन जो भी दबदबा था घर के बाहर घर के अंदर मा की खुमत चलती थी जहां मैं चारे पिताजी कुछ नहीं कर सके आप ये बाभी की कौन सुनेगा लेकिन अपने घर की जिम्यदारी हमारी भी तो है मैं कैसा अपना घर मैं उस घर को हमेशा कली बूल चुका हूं नहीं चोटे माले ऐसा मत कही है मैं सिर्फ उस इड़ पत्थर के मकान या उनके धंधारत के बारे में नहीं कह रहा सरा उन जिंदा इंसानों के बारे में सोचिए जो जुबान रखते हुए भी बोल नहीं सकते जो अपने मन को मार कर जोज दिखता है उसे देखते और सहते रहते है मैं पूछता हूं यह सब कितने दिन तक चलता रहेगा सुख्लाल खाका मेरे पिज़ मेरा तो खून का रिष्टा है उनके साथ मैंने बहुत सोचता हूं लेकिन मा की मरज़े के बिना किसी कुछ चलती है कितनी बार भेया भावी सिकार गाहु छोड़कर यहां चले आओ और तुम से भी यही कहता हूं फोगर इंसानों के रहने लाहिक नहीं है क्यों नहीं रहते हैं हमारे साथ क्यों रहो तुम्हारे मास एक तरफ खून का रिष्टा भी कहते हो और दूसरी और उनसे संबंद में रखना नहीं चाहते है मैं नौक करूँ उस घर का नमक खाया है मैंने मैं मुझ नहीं मोड़ सकता हूं जाता हूं सुकलाल काका नहीं बड़ी आस लेकर आया था ठेक है भगवान की जो मर्सी होगी वो यहोगा उन जिन्दा इंसानों के बारे में सोचिए जो जबान रखते हुए भी बोल नहीं सकते तुमने जो वेलगारी बेजी थी न उन मुझे चिंटे पपो को देजी तुम्हारे सर पर सेहरा देखती की मेरी और तुम्हारी भावी की इच्छा मा के गुस्से के नीचे दब करी रहने अज़े सकता है दुरगा उठ्चों मैं मुझे नहीं आ रहे क्यो? क्यो बात है? एक बात पुछो? पुछो मेरी बात मानोगे? अरे बाबा, कौनसी बात है जो नहीं मानी? बोलो, क्या बात है? बचन दो दिया बचन मैं अपनी ससुराल जाना चाहती हूं क्या ससुराल होश में तो हो तू हूं बिलकुल होश में हूं अपने इतना बड़ा घर है परिवार है फिर हम पराय लोगों की तरह उनसे लग क्यों रहे अचानक आज तुम्हारे मान में यह पागलपन कैसे गुसा रहा अचानक नहीं शादी से पहले मैंने सोच लिया था शादी से पहले यानि कि तुम अपने पिता के अभमान का बदला लेना चाहती है नहीं यह बात नहीं है तो पर वहां जाने की जित क्यों तुम समझते क्यों नहीं सुकलाल के आँखों में छलगते वे आंसू बार बार कह रहे थे कि उन जीते जागते इंसानों के बारे में सोचो तुम्हारे भाभी और वीना के हालत सोच कि मेरे मन में हलचल मच रही है हम आज जरूर जाएंगे प्लीज मुझे विश्वास है मुझे उनकी ममता और आशिरवाद जरूर मिलेगा ममता और आशिरवाद मेरी माँ से कुछ भी हो हम जाएंगे तुमने मुझे बचन दिया है तो हम रिटरंटे कर लेकर चलेंगे क्योंकि हमें हावेली की चोखट से ही वापिस लॉटना पड़ें अभी चले कल कल तुब ठीक है अभी सोते हैं आगवाद आज एक बहुत बड़ी सेमेतारी लेकर जा रही हूं मैं मुझे शक्ती दो मैंसे निभा सकू बाबा पेटी जब तुम जाना ही चाहती हो तो हम तुमों रोकेंगे नहीं लेकिन दिल घता तुम ससुराल में सुखे नहीं रहोगी बाबा शादी के बाद लड़की का घर ससुराल होता है मुझे आश्रवाद दो कि मैं इस घर को सुखी बना सकू कि मैं तुम्हें यही आश्रवाद दूंगा कि अपनी सास की कटोरता को प्यार और मनता में बदल देरे में सखल हो माँ बेटी अपनी सास के दुख सुख को अपना दुख सुख समझना उनकी सेवा करना यहीं बहू का धर्म है संप आपना संप थे लगवा शुम्हेश वाल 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 कि व व प्रशाइश तो नमस्ते अंदर मताना दीवर जी बहारी खेरना अरी पर चुछ आरी पर चुछ राम राम चोटे माली राम राम चोटी बावरा जी राम राम सुख्याल का कैसे हो राम ची किर्पाइश अरे डरेवर भी यादरा सामान तुख्याल जा जा बाम राम जाओ जल्दी जाओ अब अंदरा नहीं तुम नहीं पहले देवरानी अरे लक्षमी नहीं बहु के रूपे घर में पैर रख रही है तुर्दा जान से भरे हुए इस बर्तन को पैसे अंदर गिरा दो और उसे लांक कर घर में प्रवेश करो ताकि तुम्हारा घर हमेशा अनाज से भरा रहे वहीं थे है कि उने सिली तुझे यह सब करने के लिए किसने काहा था ज़गा अंदर शुभा यह दर्वादे पर कौन पर आये लोग आए है परायर कोई नहीं है मा आप नहीं है शोभा कह दे उन्हें मैं उन्हें नहीं पैचानती दीदी उनसे कह उनके छोटी बेटे आये उनके साथ उनकी धरम पत्नी इस गर की बहु आई है मेरा छोड़ा बेटा था अब नहीं है उम्रो रष्टे को शोबा देने वाली बात मुझसे निकाली मा जी सुना मा तुम्हें अका सिखाने आई है निकाल दे निकाल दे यहां से बाब बड़े खमट से कहके गया था कि मेरी बेगी सुमारे चपकते पाव रखने नहीं आई है पिर क्यों आई है उन्होंने कहा होगा मैंने तो कुछ नहीं कहा मैं इस घर की नहीं बहु हूँ इस घर में प्रवेश करने आई हूँ और करके ही रहूंगी तुर गाला बहुत तमाशा हो चुका अब चलो जहां से नहीं मैं इस रस्म को पूरा करके अंदर जाओंगी चाहे कुछ भी हो जाए अच्छा यह बात है तो फिर मैं ही ठोकर मारती हूँ इस घर में आने के रस्म को मैं कहती हूँ चली जा चली जा यहां से है अब मैं आता नहीं को आप शुगर ना किजी माझी लक्षमी का अपमान होता है कुछ तो अपनी इजद का खेल कीजिए क्या कहा? मैं? मैं अपनी इजद का खेल करूँ? केलते हो यहां से नहीं माझी मैं आपकी बहू हूँ आपको मुझे अपना नहीं होगा तो आपको मैं आपको मैं आपको मैं आपको बहूँ का झापको एजद का झापको माँ चलब रहने देज धुमको अरे वाँ पहले मा का अपमान अप सम्मान डिदी माँ मैं जा रहा हूँ ठीक है ठीक है उसे भी साथ लेता जा उसका यहां रहना मुझसे सहन नहीं होगा मैं तो खुब चाहता हूं माँ कि वह यहां ना रहे लेकिन क्या करूं मानती नहीं अच्छा तो मुझसे जगरा करने की इरादे से आई है मैं भी देखती हूं कितने दिन मेरे सामने टिकती है अपने ख्याल रखना दुरुखा मुझे तुमारी चिंता है सुचता हूं मा के साथ तुमारी कैसे ने भेगी उसकी फिकर मत करो मैं सब ठीक कर लूँगी चुची लिखते रहना हाँ झाल झाल तो कि तुम मैंने दुद्रका ये क्या दीती तुम तुम मुझे कुछ काम करने ही नहीं देती मैं भी तुम्हारी तरह ससुराल में आई हूँ तुम तो दो चार दिन के लिए आई हो तुम से काम कराना मुझे अच्छा नहीं लगता तुम जो सारा दिन काम करती रहती हो मैं तो सदा के लिए यहां की हूँ तुखों का सामना करने आई हूं मैं इस घर की घुटन में सांस लेती हुई अपनी बड़ी बहन का साथ देने बहन तुर्गा बड़े नसीब से मिलती है तुम जैसी बहन इस चार दीवारी में तुम्हें साथ पाकर लगता है बहुत बड़ा साहरा मिल गया है दीदी तुम्हारी आँखों में आँसु शादी की दिन से आज तक आफी पाह रही हूं अज पहली बार खुशी के आँसु छलक रहे हैं आखों से एक बात पूछों पूछों उनसे यहां के बारे में जानकर मैं यह सूच रही थी कि इतने दिनों से तुम सासु जी के जुल्म से दी रही हो दबने पे तो जीटी भी काट खाती है क्या मन नहीं है तुम्हारा हैं लेकिन मूं मर गया है रहने दो कुछ मत कहो कहने दो आज मुझे सब कुछ कहने दो तुम्हें बताने से परसों से मेरे दिल पर रखा बोच हलका हो जाएगा मैंके की च्छाय से मैं यह रहने आई मेरे माँ बाप की गरीबे का जिक्र माची उटते बैशते करती रहती है रोस्ताने दिये जाते हैं मुझे शादी की पहली राद थी में जिन्दगी की नई खुशियों के सप्षे सजाए उनकी कमरे में जा रही थी ठैट वहां कहां जा रही है अपने कमरे में जा रही है पहले ये तो बता तेरे माबाप देहद के तीस हजार रुपए कब देंगे मैं कैसे बताओं पर उन्होंने कहा तो है दे देंगे हां मगर कब मरने के बाद कान खोल कर सुन ले जब तक देहद के तीस सजार रुपए नहीं आते तो मैंके नहीं जा सकती उनके मरने पर भी नहीं माजी क्यों ऐसी अशुब बाते मुझे निकालती है जवाब देती है मुझे ठैर अभी बताती कूँ ऐसा सबख सिखाऊंगी कर फिर कभी मेरे सामने मुझ न खोल सके माजी जादी नहीं माजी यार नहीं माजी एक तो भी आरी घर किया उपसर दबानी अलादी है मैंने तोस्त समझ कर पाउं पे दाब दिया है ताके तुझे जिदगी के हर कर याद रहे के मेरे सामने मुझ खोलने का क्या नतीजा होता है जा अब कर उने ग्रस्ते के शुरुआता है मैं राज प्र उनकी कंदे पर साराका फूप फूट कर रोती रही वो मुझे समझाते रहे तसली देते रहे मगर उनमें माजी से कुछ पूछने की हिम्मत नहीं हुई माँ मेरी साधी कभी मत करना यह तो मेरी साधी मेरा पाउ जला देगी पीना ऐसे नहीं कहते पीटी दीदी अब मैं आ गई हूँ तुम्हारे जखमों पे मरहम रखने तन के और मन के भी इस घर में अब और जुल्म नहीं होंगे जिल्ली चल खाना परोस्ती हूं क्यों उसके हाठ तुट गए हैं क्या अब मैं यहां आ गई हूं तो क्या सारा काम शीला लीदी करेंगी मेरा भी तो कोई फर्ज बनता है देखा मा कर्नल की बेटी फर्ज टी खेकर आई है नहीं नहीं आई है ना एक दो दिन आटप तो करेगी ही मुझ क्या देख रही है चल जल दिखाना परोस्त भूक लगी है तोबा क्या खाना है दूसरी आई है तो पहली सबी गई गुजरी अच्छा खाना हमारे नसीब में ही नहीं खा बेटी अरे अरे डाल डालना यह दाल बनाई है पानी भर दिया है कोई साइका ही नहीं और अरी भाजे आदा तो नमक जोंग दिया इसमें कोई जानवर भी मून लगाई इसमें खाने को खा दिदी तुम भी बैच जाओ खाना खालो मैं बाद में खा लूगी बाद में क्यों मैं परोस रहें बैठो थैर यह हमारे साथ बेच्टे खाएगी क्यों नहीं यह घर की बड़ी बाउमर बैठो दिदी तरली ओट वहां से नहीं यह नहीं उठेंगी तुम खाओ दिदी फिकर मत करो क्या कहाँ मेरे खिलाब भड़काती है उसे बेच्टे आएगी बड़ काओ दिदी हुआ मेरे रौके बड़ करे दो करेंग खाएगा किलन दुम खाओ बड़ Punkte पेड़ करेंब बड़काती है लुआ है भूँआ है धाग बड़काती है लुआ है हुआ है हुआ है